हेलो फ्रेंड्स, आज हम बाज़ार जाने के लिए बहुत ही सुंदर सा थैला बनाएँगे। उसके लिए हम एक क्विल्टेड पीस ले लेंगे। नीचे हम अस्तर का यूज़ करेंगे, बीच में फोम और ऊपर मेन फैब्रिक। अस्तर के लिए आप कोई भी कपड़ा ले सकते हैं। मैंने पुराने सूट का यूज़ किया है और इस पर मैंने इस तरह से लाइंस बना ली हैं। और इसकी चौड़ाई है अब 16 इंच और इसकी यहाँ से लंबाई है 19 इंच, डबल है ये हमारा 38 इंच हमारी इसकी लंबाई हो गई। अब हमने ऊपर से इसे बराबर रखना है और नीचे से जो जहाँ से हमारा ये फोल्ड है वहाँ से हम ये देखिए ऊपर की साइड 2.5 इंच पर निशान लगाएँगे और दूसरी साइड से हम तीन इंच पर निशान लगाएँगे। नीचे से भी तीन इंच पर निशान लगाकर एक बॉक्स बना लेंगे और इसे कट कर लेंगे। ध्यान रखना है हमने बंद वाली साइड से इसे निशान को लगाना है और कट करना है। अब जो दूसरी साइड है हमारी, वहाँ भी इसी तरह से आप निशान भी लगा सकते हैं या फिर उसी जो हमारा कटा हुआ पीस है उसे भी रखकर निशान लगा सकते हैं। इसे भी कट कर लेंगे। दोनों साइड से ये देखिए हमारा ये कट हो गया है। अब हमारी जो ऊपर की साइड है, जो खुली हुई साइड है, उसे हम खोल लेंगे पूरे पीस को पहले और फिर लंबाई में इसे फोल्ड करेंगे। अब हमने यहाँ से ढाई इंच पर निशान लगाना है और दूसरी साइड से हमने नीचे की साइड साढ़े तीन इंच पर निशान लगाकर ये देखिए इस तरह से ये हमने एक निशान ड्रॉ करना है और इसे हम कट कर लेंगे। अब हम दूसरी साइड भी लंबाई में इसी तरह से फोल्ड करेंगे और जो हमने कट किया है उसे इस तरह से फोल्ड करके इसके ऊपर रख लेंगे ऐसे और यहाँ भी इसी तरह से निशान लगा लेंगे और इसे कट कर देंगे। ये देखिए हमने दोनों साइड से इसे बराबर कट कर लिया है। ऊपर वाली साइड है ये हमारी और एक नीचे वाली जो हमारा फोल्ड था। अब हमने बीच में ऊपर से नीचे की तरफ़ ढाई इंच पर निशान लगाना है। अब हम इसे बीच में से फोल्ड करेंगे ताकि हमारा सेंटर आ जाए ऐसे, और यहाँ से हमने डेढ़ इंच पर निशान लगा लेना है और नीचे की साइड हमने एक इंच पर निशान लगाना है और इस तरह से एक बॉक्स बना लेंगे डेढ़ बाय एक इंच का और इसे कट कर लेंगे। इस तरह से खोलेंगे तो हमारा ये इस तरह से पकड़ने के लिए हैंडल के लिए बन जाएगा। दूसरी साइड भी हमने इसी हैंडल को बनाना है, इसी तरह से ढाई इंच, फिर एक और फिर डेढ़ इंच निशान लगाकर इसे भी कट कर लेंगे। ये हमारे दो हैंडल बन जाएँगे। ये देखिए ऐसे दो हमने कट कर लिए। अब हम एक पीस लेंगे, आप इसके साथ कोई भी ले सकते हैं मैचिंग का। इसकी मैंने यहाँ से लंबाई ली है चार इंच, चौड़ाई ली है साढ़े छः इंच। दो पीस लेंगे हम, दो हैंडल है हमारे इसलिए।
नीचे हमने उस कपड़े को सीधा रखना है और ऊपर बैक को भी हमने सीधा रखना है इस तरह से। और जो हमने ये बीच में हैंडल के लिए कट किया हुआ है, वहाँ पर थोड़ा थोड़ा सिलाई में देते हुए चारों तरफ़ हम सिलाई लगा लेंगे। बाज़ार जाने के लिए बहुत ही प्यारा सा ये आपका बैग बनकर तैयार होगा। आप इसे बचे हुए कपड़े से घर पर ही बना सकते हैं। ये देखिए, चारों तरफ़ हमने सिलाई लगा ली है। अब बीच में से इस कपड़े को जो हमारा है बीच में एक्स्ट्रा, इसे हम कट कर देंगे। ये हमने कट कर दिया। अब जो कॉर्नर्स हैं वहाँ से चारों कॉर्नर्स को थोड़ा थोड़ा कट कर लेंगे। सिलाई कट नहीं करनी हमने इस तरह से, ताकि हमारा कपड़ा बाहर की साइड अच्छे से फोल्ड हो जाए। ये फोल्ड हो गया। अब हमारा कपड़ा चारों तरफ़ बराबर होना चाहिए। कहीं से आपको एक्स्ट्रा लग रहा है तो उसे हम कट कर देंगे ताकि हमारी पाइपिंग अच्छे से बाहर की साइड बने। अब हम इसे देखिए इस तरह से फोल्ड करेंगे अंदर की साइड कपड़े को और सिलाई लगाएँगे। अब दूसरी साइड से भी इसी तरह से फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे। पाइपिंग बनानी है हमने। अब तीसरी साइड से भी और चौथी साइड से भी, चारों तरफ़ से इसी तरह से हमने फोल्ड करके चारों तरफ़ सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए हमारा हैंडल बन गया है। अब दूसरी साइड दूसरा कपड़े को भी इसी तरह से रखकर हैंडल बना लेंगे। ये दोनों हैंडल मैंने बना लिए हैं इसके। अब जो ये हमारा ऊपर की साइड कट है, यहाँ हमने पाइपिंग लगानी है तो हम उसी कपड़े को और लेंगे। और इसकी मैंने चौड़ाई ली है यहाँ से ढाई इंच और लंबाई हमने उसके बराबर ही लेनी है। दो साइड है हमारी तो दो पीस हम इसी साइज़ के कट करेंगे। ये देखिए लंबाई हमारी इसके बराबर है। अब हम इसे उल्टी साइड बैक के इस तरह से हमने रखना है और थोड़ा थोड़ा सिलाई में देते हुए इसे पूरे में स्टिच कर लेंगे। ये हमने स्टिच कर लिया है। अब हम इसे सीधी साइड डबल फोल्ड करेंगे और इस पर सिलाई लगा लेंगे।
ये हमारी पाइपिंग लग चुकी है एक साइड, एक्स्ट्रा को कट कर देंगे। दूसरी साइड भी हमने इसी तरह से ही पाइपिंग को लगाना है। ये देखिए, दूसरा पीस लेंगे, उल्टी साइड रखेंगे और स्टिच कर लेंगे। अब हम इसे सीधा करके सीधी साइड डबल फोल्ड करके यहाँ भी पाइपिंग बना लेंगे। दोनों साइड हमारी पाइपिंग लग चुकी है। अब हम इसे उल्टा करेंगे, बैक को ऊपर से बराबर रखते हुए हमने साइड से इसे स्टिच करना है। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नई नई वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को भी दबा लें ताकि आपको नई वीडियो देखने के लिए सबसे पहले मिल जाए। हमने सिलाई लगा ली है। अब हम पाइपिंग के लिए इसमें भी कपड़े को कट कर लेंगे ताकि अंदर की साइड हमारे इसमें धागे ना निकलें, इसलिए हम इसे फिनिशिंग के साथ स्टिच करेंगे। ये देखिए, इस तरह से हमने कपड़े को स्टिच कर लिया है। अब हम इसे डबल फोल्ड करके दूसरी साइड सिलाई लगा लेंगे इसके। देखिए, एक तरफ हमारी ये कपड़ा स्टिच हो गया है, दूसरी साइड भी इसी तरह से पहले हम इस पर सिलाई लगाएंगे। ये सिलाई लगा ली हमने। अब हम एक और पीस कट कर लेंगे। चौड़ाई आप इसकी दो इंच ले सकते हैं। इसे ऊपर से फोल्ड करके हमने फिर रखना है, नीचे से फोल्ड करने की ज़रूरत नहीं है। इसे डबल फोल्ड करके अब यहाँ भी सिलाई लगा लेंगे। दोनों तरफ हमने इसी तरह से लगा लिया है। अब जो हमारा नीचे से कट है इसे देखिए, कॉर्नर दोनों पकड़ते हुए इस तरह से पकड़ना है और इसे स्टिच कर लेना है। ऐसे स्टिच हो गया। यहाँ भी हम कपड़े को लगा लेंगे ताकि हमारे धागे ना निकले। ये हम ऊपर से फोल्ड करेंगे और स्टिच करेंगे इसे। नीचे से भी थोड़ा सा एक्स्ट्रा कपड़ा लेंगे, इसे भी नीचे से भी फोल्ड करके फिर हम इसे यहाँ स्टिच करेंगे। इसे भी अब उल्टी साइड दूसरी साइड डबल फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे।
अब हम दूसरी साइड भी इसी तरह से कॉर्नर्स को पकड़ते हुए यहाँ सिलाई लगा लेंगे। और यहाँ भी इसी तरह से हम एक स्ट्रिप लेकर ऊपर से फोल्ड करके फिर नीचे से भी फोल्ड करके इस पर भी सिलाई लगा लेंगे। अब हम इसे डबल फोल्ड करके यहाँ भी सिलाई लगा लेंगे। ये हमारा थैला बनकर तैयार है। ये देखिए कितना चौड़ा इसका बेस बना है और कहीं से भी इसके धागे नहीं निकलेंगे क्योंकि हमने सभी तरफ़ स्ट्रिप को लगाया है। ये देखिए, अब हम इसे सीधा करेंगे बैक को। कॉर्नर्स को नीचे से अच्छे से बाहर की साइड निकाल लेंगे। और ये हमारा देखिए थैला सीधा हो गया और कितना प्यारा सा थैला बनकर तैयार है। देखिए कितनी इसकी नीचे से चौड़ाई है और कितना सारा इसमें स्पेस है। आप सब्ज़ी लेने जा रहे हैं या फिर मार्केट जा रहे हैं तो आप इसे लेकर जा सकते हैं। दिखने में भी कितना सुंदर है ये। मैंने प्लेन कपड़े से बनाया है।